Hello guys, hope you all are doing great. आप देख सकते हो कि मैंने ये greensaree पहनी है और आज हम करने लगे हैं विंटर स्टाइलिंग, जो एक sabyasachi से इंस्पायर्ड लुक है और ये काफ़ी सिंपल होने वाली है। इसमें मैं कोई फाउंडेशन यूज़ नहीं कर रही, इसमें मैं मॉइस्चराइज़र यूज़ कर रही हूँ जो ओरिफ्लेम का है। ये ऑयली स्किन और सेंसिटिव स्किन के लिए काफ़ी अच्छा है। तो मैं मैंने अभी इसमें फिंगर टिप से पूरे फेस पर लगा लिया है फाउंडेशन। अब मैं इसको हाथों से ही ब्लेंड कर रही हूँ, इसमें मैं कोई ब्यूटी ब्लेंडर का यूज़ नहीं कर रही। तो आप देख सकते हो कि हाथों से भी हम कितने अच्छे से ब्लेंड कर सकते हैं। अब हो चुका है हमारा मॉइस्चराइज़र अच्छे से ब्लेंड। अब हमारा है सेकंड स्टेप, जिसमें मैं लगाने लगी हूँ कंसीलर। जो भी आपके फेस पे कोई भी पिंपल्स हैं या एक्ने स्कार्स हैं, उनके निशान हैं, तो आप उनको हाइड कर सकते हैं। और मैंने इसमें ब्यूटी ब्लेंडर लिया है जिसके साथ मैं इसको ब्लेंड कर रही हूँ। और मैंने इसको जहाँ डार्क सर्कल है वहाँ पर भी लगाया है। और अब ये हमारा फेस कंसील हो चुका है। अब मैं यूज़ कर रही हूँ काजल, जो है एल एटीन से। ये काफ़ी अफोर्डेबल है, ये आपको किसी भी ऑनलाइन वेबसाइट पर मिल सकता है, फ़्लिपकार्ट, अमेज़ोन या नायका, आप कहीं से भी इसको बाय कर सकते हो। और जो मैं काजल लगा रही हूँ ये थोड़ा मतलब मोटा मोटा काजल लगा रही हूँ ताकि जो हमारी आइज़ हैं वो नेचुरल लगे। इसमें मैं किसी आईलाइनर का यूज़ नहीं करूँगी क्योंकि जो उनकी मॉडल्स होती हैं वो काफ़ी सिंपल मेकअप करती हैं। तो इसमें मैं रेवोल्यूशन का ही आई शेडो पैलेट यूज़ कर रही हूँ, जिसमें मैंने ब्राउन शेड लिया है। और मैं इसमें एक ही ब्रश यूज़ कर रही हूँ, उसके साथ मैंने इसको लगा लिया है। उसके बाद मैंने इसको हैंड से थोड़ा सा ब्लेंड कर लिया है। अब सेम ही मैं दूसरी आई के लिए रिपीट कर रही हूँ। आप देख सकते हो कि इससे आईज़ काफ़ी नेचुरल लग रही हैं, ऐसे नहीं लग रहा कि हमने बहुत ज़्यादा आई मेकअप किया हुआ है। ये थोड़ी कॉपर शेड है, आपकी स्किन के साथ ही मैच कर रही है। अब हम यूज़ करेंगे वेट एंड वाइल्ड का कॉन्टूर पैलेट। अभी मैंने एक छोटा मिरर लिया है, अब मैं इसको फेस को कॉन्टूर करने लगी हूँ। पहले हमने किया है फोरहेड।
देन अब हमने किया है डबल चिन एरियाज़ पे। अपनी जॉ लाइन को अच्छे से डिफाइन कर लिया है। देन अब हम चीक्स पर इसको कॉन्टूर कर रहे हैं, वो भी बिल्कुल हल्का हल्का, ताकि मेकअप बहुत ज़्यादा हैवी ना लगे। अब इसको लिप एरियाज़ पे कर लिया है हाईलाइट। देन अब हम नोज़ को कॉन्टूर करने लगे हैं, जिसके लिए मैंने एक, एक पतले वाला ब्रश यूज़ किया है ताकि हमारी नोज़ अच्छे से कॉन्टूर हो जाए। और अब मैं लिप्स को कॉन्टूर करने लगी हूँ। अब हमारा कॉन्टूरिंग वाला पार्ट हो गया है फिनिश। देन मैं लिपस्टिक यूज़ करने लगी हूँ, ये है कलर बार से, इसकी शेड है रोज़ गोल्ड। और अब मैं सेकंड लिपस्टिक यूज़ करने लगी हूँ, वो है लैक्मे से। अब इन दोनों को मिक्स करके थोड़ी नेचुरल शेड बनेगी जो उसके कुछ आसपास ही होगी। जो एक्स्ट्रा लिपस्टिक बाहर आ गया उसको मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब मैं कोई भी पुराना आपके पास हो आई शेडो, उससे आप अपनी आईब्रोज फिल कर सकते हैं या किसी आईब्रो पेंसिल से, क्योंकि ये ख़त्म होने वाला था तो इससे भी आप अपनी आईब्रोज फिल कर सकते हो।
अब हमारी आईब्रोज़ हो चुकी हैं फिल ऑलमोस्ट। आप देख सकते हो कि आई मेकअप भी कितना नेचुरल लग रहा है। अब मैं लगाने लगी हूँ सिंदूर। ये भी है लैक्मे से ही है, इसकी शेड है मेहरून। और अब हमारा हो चुका है मेकअप कंप्लीट।
अब हो गया है सबसे मुश्किल पार्ट स्टार्ट। मैंने लगा ली है रखड़ी, इसको बोरला भी बोलते हैं और ये एक राजस्थानी ज्वेलरी है। ये लगाकर बहुत क्लासिक लगती है, पर इसको संभालना उतना ही मुश्किल है। मैंने इसको लगाने के लिए पहले अपने हेयर्स को थोड़ा मैसी किया है, थोड़ी सी ऑयलिंग भी की है। अब मैंने एक सेफ पिन यूज़ की है और इसमें मैंने इसको टक कर लिया है। वैसे आप इसको थ्रेड के साथ भी लगा सकते हैं क्योंकि वो ज़्यादा इजी रहता है, जिससे ये मूव नहीं करता। और आपको यूट्यूब के पर ऐसी बहुत सारी हैक वीडियोस भी मिल जाएंगी, आप वहाँ से देख सकते हो। अब हमारा लग चुका है बोरला और अब हम लगाने पहनने लगे हैं इयररिंग्स। इयररिंग्स मैंने काफ़ी सिंपल रखे हैं, हैंगिंग नहीं लिए क्योंकि मैं नहीं चाहती कि जो मेरी अटेंशन है वो सारी इयररिंग्स पर जाए, वो बोरला और आपके फेस पर रहे, जिससे आपकी जो पर्सनैलिटी है वो निखर कर आए और जो आपका मेकअप है वो भी काफ़ी सोबर और सिंपल है।
अब कंप्लीट हो गया है my version of winter look, जो काफ़ी सटल और सिंपल लुक है। आप देख सकते हो कि फीचर्स कितने अच्छे से हाईलाइट हुए हैं। Thank you for watching my video.